नमस्कार, आप ये लाइव तस्वीरें करनाल के कुंजपुरा से लगते नलवी कला गांव से देख रहे हैं। बताया जा रहा है कि एक व्यक्ति की हत्या कर दी जाती है, ऐसा आरोप लगाते हुए परिवार के लोग नजर आ रहे हैं। और एक व्यक्ति जिसका नाम बलविंदर राणा जिनका नाम बताया जा रहा है, वो अपने खेतों में खेत जोतने के लिए आए हुए थे और सुबह उनके परिवार वालों को पता लगता है कि संदिग्ध परिस्थितियों में उनकी मृत्यु हो चुकी है और परिवार के लोग हत्या की आरोप लगाते हुए नजर आ रहे हैं। उनके 2 से 3 दोस्तों के ऊपर जो कि उनके साथ मौजूद थे। और फिलहाल देख सकते हैं पूरा गांव मौके पर पहुंच चुका है, देख सकते हैं। और ट्रैक्टर मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि ये ट्रैक्टर यहाँ पर खड़ा हुआ है। एक मिनट साइड हुई भाई।
अरे अरोड़ा जी,
तो देख सकते हैं ये ट्रैक्टर यहाँ पर मौजूद है और FSL की टीमें मौके पर पहुंच चुकी है, जांच की जा रही है, सबूत जुटाने की कोशिश की जा रही है। FSL की टीमें मौके पर पहुंची हैं, DSP मौके पर पहुंचे हैं, तमाम POLICE की टीमें मौके पर हैं। एक व्यक्ति की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत हो जाती है, उनका सब खेतों के अंदर से मिलता है। और जमींदार थे बलविंदर राणा नाम बताया जा रहा है, अपने खेत जोतने के लिए आए हुए थे कल शाम को और सुबह उनके परिवार को पता चलता है कि बलविंदर राणा की मृत्यु हो चुकी है। हत्या की आशंका जताते हुए नजर आ रहे हैं परिवार के लोग और तमाम गांव के लोग यहां पर मौके पर पहुंच चुके हैं। खेतों के अंदर तमाम गांव के लोग मौके पर पहुंच चुके हैं और हत्या की आशंका यहां पर जताई जा रही है। आप सभी से अपील रहेगी खबर को शेयर अवश्य करें। लाइव तस्वीरें आप अभी अभी ब्रेकिंग के माध्यम से देख रहे हैं।
पता नहीं रात
तो फिलहाल देख सकते हैं फसल की तमाम टीमें मौके पर पहुंच चुकी हैं और एक बड़ी वारदात को अंजाम दिया जाता है। बताया जा रहा है कि हत्या की गई है, ऐसा आरोप लगाते हुए परिवार के लोग नजर आ रहे हैं। तमाम POLICE की टीमें मौके पर पहुंची है। अंकल जी, क्या पता लगा था, क्या नाम है इनका, कैसे पूरा हादसा हुआ?
इसका नाम बलिंदर है।
तो क्या पता लगा था, कब आए थे खेत में?
अब ये तो मुझे, अब मैं भी अभी आया हूँ ना, मुझे डिटेल में नहीं अभी पता करता हूँ मैं। बलिंदर राणा खेती ठेके पे जमीन लेते थे।
अच्छा।
हाँ, यहाँ ली हुई तो मेरे भाई की भतीजों की जमीन ठेके पे ली हुई तो बलिंदर राणा ने।
आज सूचना मिली कि यहाँ उसकी डेड बॉडी पड़ी।
हाँ, आज हमें तो अभी 9 साढ़े 9 बजे सूचना मिली, अभी तुरंत हम आए हैं।
तो कोई हथियार से मार रखे हैं या
अब ये पता नहीं ना, अभी लोगों से मिलेंगे ना, जैसे आए हैं तो आपने पूछ लिया या डिटेल, अभी हम लोगों से पूछताछ करेंगे क्या कहानी है। बंदा बड़ा ईमानदार सही बंदा था, इसके साथ इसकी किसी के साथ लाग लपेट नहीं थी, बहुत बंदा और हट्टा कट्टा था। ये उम्र ये 35-40 का होगा।
कितनी उम्र का है? 40।
हाँ, 35 और 40 के बीच में इसकी उम्र है। हट्टा कट्टा तकड़ा जवान है।
तो कोई आपसी रंजिश हो सकते हैं कहीं ना कहीं।
नहीं, किसी के
मारने का क्या उचित है?
पता नहीं, अब पता करेंगे ना किससे क्या हुआ, किसी से कोई रंजिश इस लड़के की।
तो फिलहाल देख सकते हैं कि जो गांव के लोग हैं वो कहते हुए नजर यही आ रहे हैं कि बहुत अच्छे इंसान थे, परंतु ऐसा उनके साथ किसी ने क्या किया कि उनकी जो मृत्यु हो जाती है।
क्या हुआ, मतलब बंदा बहुत बढ़िया था, दो पे काबू नहीं आता था वो।
संदिग्ध परिस्थितियों में उनका शव मिलता है खेतों के अंदर से और चोट के निशान हैं, शरीर पर चोट के निशान हैं और परिवार के तमाम लोग हत्या की आशंका जताते हुए नजर आ रहे हैं। और डीएसपी मौके पर पहुंच चुके हैं, POLICE की तमाम टीमें मौके पर पहुंच चुकी है, एफएसएल की टीमें मौके पर पहुंच चुके हैं। गांव चुंडीपुर से लाइव तस्वीरें दिखा रहे हैं, चुंडीपुर से लाइव तस्वीरें दिखा रहे हैं। देख सकते हैं कि तमाम गांव के आसपास के लोग मौके पर पहुंचे हैं देखने के लिए।
स्टीयरिंग में भी।
बताया जा रहा है कि बहुत अच्छे इंसान थे और गांव के बहुत से लोग यहां पर जुट चुके हैं। खेतों के बीचों बीच शव यहीं पर रखा हुआ है। परिवार का कहना है कि जब तक एसपी साहब आश्वासन न दे दे तब तक हम शव यहां से नहीं ले जाने देंगे। फिलहाल POLICE की टीमें देखिए अपना काम करते हुए जरूर नजर आ रही है। फसल की टीमें मौके पर पहुंची है और एक बड़ी हादसा होता है, एक बड़ा हादसा होता है। तो देख सकते हैं गांव चुंडीपुर से लगते ये खेत हैं जहां पर एक बड़ा हादसा होता है। और ये तस्वीरें आप देख सकते हैं कि बलविंदर राणा नाम बताया जा रहा है जिनकी मृत्यु हो जाती है। बलविंदर राणा उनका नाम बताया जा रहा है। देख सकते हैं जो गांव के लोग हैं, महिलाएं हैं, वो जरूर यहां पर पहुंची है। एक मातम का माहौल खेतों के अंदर छा चुका है। किस तरह से कुछ ही दिन पहले, 2 से 3 दिन पहले एक शव मिलता है, वो भी किसान थे और उनकी भी हत्या की आशंका परिवार के द्वारा जताई जा रही है। उनका शव अब तक नहीं उठाया गया था और फिलहाल देख सकते हैं कि यहाँ पर भी एक मातम का माहौल जरूर छा चुका है। तमाम गांव के लोग मौके पर पहुंचे हैं, POLICE की टीमें मौके पर पहुंच चुकी है और किस तरह से महिलाएं खेतों के अंदर जुट चुकी है और शव को नहीं उठाने दिया जा रहा है। हमारी आप सभी से अपील रहेगी, खबर को देखने वाले खबर को शेयर अवश्य करें। लाइव तस्वीरें आप अभी अभी ब्रेकिंग के माध्यम से देख रहे हैं। मैं एक बार फिर आपको बता दूं कि बलविंदर राणा नाम का एक व्यक्ति जमींदार था, लगते उनके खेत थे और अपने खेतों में खेत जोतने के लिए कल शाम को बताया जा रहा है कि आया हुए थे और कुछ उसके दोस्त भी उनके साथ मौजूद थे, परंतु न जाने उनके साथ ऐसा क्या होता है, सुबह उनकी शव जो है खेतों के बीच से मिलता है और गुम चोटें बताई जा रही हैं, चोटों के निशान हैं शरीर के ऊपर। फिलहाल परिवार के तमाम लोग यहां पर हत्या की आशंका जताते हुए नजर आ रहे हैं और यहां पर एकजुट होकर बैठ चुके हैं और शव नहीं उठाने दिया जा रहा है। आश्वासन एसपी साहब इनका कहना है कि जब तक हमें आकर नहीं देंगे तब तक हम शव यहां से नहीं उठाएंगे। आप सभी से अपील रहेगी खबर को देखने वाले खबर को शेयर अवश्य करें। लाइव तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि तमाम यहाँ पर गांव के लोग, परिवार के लोग जरूर जुट चुके हैं और लगातार अपील यही की जा रही है कि एसपी साहब यहां पर आके हमें आश्वासन दे तब हम शव को उठाएंगे। देख सकते हैं बलविंदर राणा, जिनकी उम्र 40 से 45 साल बताई जा रही है, जमींदार थे। अपने खेत में अक्सर ज़्यादातर काम के सिलसिले में यहीं पर वक्त बिताया करते थे, ऐसा गांव के लोगों का कहना है। बहुत अच्छे इंसान हैं, ऐसा भी उनका कहना है, परंतु न जाने किसने उनके साथ ऐसा किया कि उनका शव खेतों के बीच से मिलता है। परिवार हत्या की आशंका जता रहा है। हालांकि उनके शरीर पर चोटों के निशान जरूर बने हुए हैं, शरीर पर चोटों के निशान हैं। और तस्वीरें आप देख सकते हैं किस तरह से यहाँ पर पूरा गांव इकट्ठा हो चुका है। जी हाँ, पूरा गांव यहाँ पर इकट्ठा हो चुका है और देख सकते हैं कि शव खेतों के बीचों बीच रखा हुआ है और POLICE की तमाम टीमें मौके पर पहुंची है। डीएसपी समेत एफएसएल की टीमें मौके पर पहुंच चुकी हैं और परिवार का साफ तौर पर यही कहना है कि जब तक एसपी साहब आकर हमें आश्वासन न दे तब तक हम सबको नहीं उठाएंगे। हमारी अब सभी से अपील रहेगी कि खबर को देखने वाले खबर को शेयर अवश्य करें। लाइव तस्वीरें आप अभी अभी ब्रेकिंग के माध्यम से देख रहे हैं। तो देख सकते हैं कि तमाम गांव के लोग इकट्ठा हो चुके हैं और कुछ लोग हैं, बातचीत करने की कोशिश करेंगे।
मांग क्या? डीएसपी पहुंच गए वैसे?
नहीं, एसपी साहब की डिमांड, एसपी साहब आना चाहिए।
एसपी के जब तक आते नहीं तब तक डेड बॉडी नहीं उठाएंगे।
हाँ जी, नहीं नहीं, ये तो उठाया जाएगा जब।
तो देखिए बॉडी कैसी हालत है,
हाँ देखिए हमने,
क्या आशंका जताई जा रही है आपके द्वारा?
चोट वगैरह कहाँ कहाँ लगी
नहीं हत्या का मामला है।
हत्या का मामला है, किनके ऊपर आशंका है?
हाँ जी, ठीक है, ये तो बताएंगे अभी कि परिवार बताया जाएगा।
बताया जा रहा है कुछ दोस्त इनके साथ जो आए हुए थे,
हाँ जी, हाँ जी, बस उनको भी बिठा रखा है, देखो क्या बनता है। बाकी रिपोर्ट एक बार आएंगी, जो पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आएगी, फोरेंसिक रिपोर्ट आएगी, उसके बाद ही पता लग जाएगा।
हत्या की आशंका आपके द्वारा।
ऐसा तो कुछ नहीं कर। हाँ हाँ, हत्या का
तो कहाँ कहाँ चोट है अब शरीर पे?
मुंह पे है, नाक पे है, आंख पे है, छाती पे है, या शोल्डर पे भी है।
तो एसपी साहब आश्वासन देंगे तब उठाएंगे।
हाँ जी, हाँ जी, एसपी साहब जुबान कटी है, जुबान में भी हो, हाँ जुबान में भी है।
जुबान कटी है।
एसपी साहब आएंगे उसके बाद ही उठाया जाएगा।
फिलहाल देख सकते हैं एसपी साहब आकर आश्वासन दे तब हम सब उठाएंगे, सब परिवार के लोगों का कहना है और हत्या की आशंका इनके द्वारा जताई जा रही है। हमारी आप सभी से अपील रहेगी खबर को देखने वाले खबर को शेयर अवश्य करें। लाइव तस्वीरें आप अभी अभी ब्रेकिंग के माध्यम से देख रहे हैं कि एक बार फिर मैं आपको बता दूं कि एक जमींदार जिनका शव खेतों से मिलता है और हत्या की आशंका उनके परिवार के लोगों के द्वारा जताई जा रही है। उनके शरीर पर चोटों के निशान भी हैं और बताया जा रहा है कि कल शाम को वो अपने खेतों में आए थे। बलविंदर राणा उनका नाम है, लगते उनके खेत है गांव चुंडीपुर से और यहां पर अपने खेत जोतने के लिए वो आए हुए थे। शाम को सुबह उनका शव पाया जाता है खेतों के बीचों बीच। उनके परिवार को जब यह पता लगता है तो तमाम गांव के लोग यहां पर इकट्ठा हो जाते हैं और फिलहाल शव खेतों में रखा हुआ है और एसपी साहब आकर आश्वासन दे तब हम सब उठाएंगे, सब परिवार के लोगों का कहना है। और आप सभी से अपील रहेगी, खबर को देखने वाले खबर को शेयर अवश्य करें।